तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जिया boughtать गूजर की girlfriend की पूरी कहाणी जानेंगे वीडियो लाँ तक देखते रहना है और जिसने चैनल को subscribe नहीं किया है चैनल को subscribe करके bell icon दबा दीजिए और वीडियो और लाइक कर दीजिए चलिए चलते हैं पपला गूजर के पकड़े जाने के बाद हर कोई जिया के बारे में जानने के लिए बेताब है कि कैसे एक जिम ट्रेनर उसके प्यार में पड़ गई तो इसी के बारे में आज इस वीडियो में बताऊंगा वीडियो को लाइक कर दीजिए हम आपको बता दे कि जिया बेहत खुबसूरत है उसकी तस्वीरों को देखकर आप बॉलिवूड हीरोईन के चेहरे बूल जाएंगे जिया खुद को कापी फिट रखती है और अपनी जिम के अंदर ट्रेनिंग देने के साथ साथ में वह खुद भी अपने सरीर को बिल्कुल फिट रखती है और जिया और पपला दोनों जब जिम के अंदर मुलाकात हुई तो एक प्रेम परशंग में भंद गए जिसके बाद से जिया भी उस अपरादी के साथ में अपराद की दुनिया में कदम रख दिया और जिया का कहना है कि पपला ने जिया से अपना हितिया से भी छुपाया रखा वह जिया से साधी करना चाता था लेकिन उसने अपना नाम मुझे पपला नह बता कर कोई और बताया इसी कारण जिय एक तलाङ सुद़ा है वह जिम ट्रेनर हैं जैसा कि आपको पता होगा कि जी या एक तलाङ सुदा है जोकी जिम ट्रेनर है और पपला भी पहलवानी का सोक रखता था इसके चलते दोनों की नसदी कि ना बढ़ गई और दोनों साधी करना चाते थे और जी या शोशल मीडिया में काफी active रहती थी और आए दिन नए नए post share करती रहती थी जो कि अपनी gym training के साथ से लेकर अपनी सभी बातों को वो social media पर active रहकर बताया करती थी और जिया की उन social media पर post की फोटो को देखकर ऐसा लगता है कि जिया एक luxury life नजर आती है यानि कि जिया की उन फोटो को देखकर ऐसा लगता है कि वह एक लगजरी यानि कि पैसे वाली है और दोस्तों अगर आप जिया और पपला को एक साथ देखते हैं तो आप कही नहीं सकते हैं कि यह किसी बदमास से प्यार कर सकती है यानि कि आपको विश्वास नहीं होगा कि इतनी खुबसूरत लड़की किसी गैंगश्टर अपरादी के प्यार में कैसे पड़ सकती है किसी मोडल से कम नहीं है पपला गूजर की गल्फरेंड जिया जिया अपनी जिम ट्रेनिंग से अपने सरीर को इतना खुबसूरत बना रखा है कि वह किसी मोडल से कम नहीं लगती है और उन्हें देखकर ऐसा बिल्कुल आपको नहीं लगेगा कि पपला गूजर की गल्फरेंड जिया किसी हीरोईन से कम है तो पपला गूजर के प्यार में पड़ने के बाद से वह इस मामले में सामिल हो गई तो दोस्तो जैसे कि आप आप जान चुके होंगे कि जिया एक साधी सुदा है और उनका साधी के बाद में तलाख हो चुका है तलाक होने के बाद में वे जिम ट्रेनर बन गई और जिम चलाने लगी उसके बाद से ही पपला गूजर वे उसकी दोस्ती भड़ी और प्यार में बदल गई और एक दूसरा से साधी करना चाते थे तो यही कुछ है जिया के बारे में कहानी ठैंक यू और दोस्तों अगर आप जानना चाते हैं कि जिया ने जेल से निकल कर क्या कुछ कहा है तो आपको एंड स्क्रीन में जो वीडियो दिख रही है इस पे किलिक करके देख सकते हैं ठैंक यू चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबाएं कमेंट करके बताएं किस सेरे के बारे में कौन सी चीज जाननी है किस के एंगश्टर के बारे में जानना है ठैंक यू वेरी मच